ये देखिए दोस्तों, क्या ज़बरदस्त कोट बोली गई है कि keep your mind fixed on what you want in life, not on what you don't want. हम अक्सर क्या करते हैं, हमें जो चीज़ अचीव करना है उसके लिए हम नेगेटिव सोचते जाते हैं। मतलब हम सोचते भी कैसे हैं कि नहीं, मुझे ये क्लियर करने से कोई नहीं रोक सकता है, मुझे ये क्लियर करे बिना कुछ नहीं होगा, मुझे ये क्लियर करे बिना कुछ मिल नहीं सकता है, है ना, यही मेरी आखिरी ये है, मतलब मेरा प्लान भी कुछ नहीं है। इस तरीके से हम खुद को मोटिवेट करते हैं, मतलब नेगेटिव पर्सपेक्टिव से। क्यों हम अपने आप को ये नहीं सोच सकते हैं कि ये चीज़ को अगर मुझे अचीव करना है तो ये चीज़ को मैं कैसे अचीव कर सकता हूँ या कर सकती हूँ। अच्छा अच्छा मुझे ये स्ट्रेटेजी जो है वो लगेगी, देन उसके बाद अब मुझे कौन-कौन सी चीज़ों से पढ़ना है। मतलब हम क्या होता है, हम कॉन्फिडेंस एक अगर हाइपोथेटिकल नोट पर बिल्डअप करना शुरू कर देंगे कि ये जो पूरी चीज़ें हैं ये इस इस तरीके से हो जाएगी, मतलब अपने सपनों में अगर बिल्ड करना शुरू कर देंगे कि यार आईएएस बनने के बाद ये हो जाएगा, आईएएस तो मेरे को बनना ही है यार, पावर मिलेगी, गाड़ी मिलेगी, ड्राइवर मिलेंगे, नौकर चाकर रहेंगे, लोग सलाम करेंगे, नहीं आईएएस बनना ही है, आईएएस बनना ही है, आईएएस बनना ही है। फिर उसके बाद आप देखते हो कुछ लोगों को जो यहाँ पर नहीं हो रहा है, बहुत टफ है, पढ़ने लग जाते हो, यार ये तो बहुत टफ लग रहा है यार, बहुत टफ लग रहा है, होगा ना मेरा पक्का हो, सेल्फ डाउट में चले जाते हैं। इससे बेटर है कि हम अगर प्रॉपर एक स्ट्रेटेजी बना ले तो हमारे अंदर भी कॉन्फिडेंस बिल्डअप होता है कि नहीं, हमने जो यहाँ पर गोल सेट किए हैं, शॉर्ट शॉर्ट गोल सेट किए हैं, वो हमारे पूरे हो रहे हैं। एक एक वीक के एक एक दिन के गोल आप सेट करो, जिससे कि आपको गोल जब पूरे होते हैं तो अपने आप मोटिवेशन रहता है। सेल्फ मोटिवेशन बहुत इंपॉर्टेंट है। बाहर से एक्सटर्नल आप कितना ही मोटिवेशन ले लो, आपका उस टाइम से ज़्यादा तक नहीं टिक सकता है। तो यहाँ पर मैप बेस्ड एक्सरसाइज आप सबके सामने हाजिर है। तो यहाँ पर जो कंट्री है, कंट्री कौन सी है ये आपको बताना है। तो जो मैं आपको अभी बोल रहा था कि किस तरीके से आप खुद को मोटिवेट कर सकते हो, तो यहाँ पर ये जो मैप बेस्ड एक्सरसाइज है उसमें भी आप पार्टिसिपेट करके आपको मोटिवेट कर सकते हो। इसलिए, और बहुत लोग कर रहे हैं, आप देख सकते हो, जो लोग नहीं कर रहे हैं वो कमेंट सेक्शन देखिए और कुछ सोचिए कि जब वो लोग कर रहे हैं तो उनको फ़ायदा होगा या नहीं होगा। आप अगर ये सोच के कमेंट नहीं कर रहे हो, जान दो ना यार ये लिख कर क्या ही हो जाएगा। ये जो छोटी-छोटी चीज़ें होती है ना, यही आपको एग्जाम में जब आप पेपर लिखते हो उसमें अगर आता है तो आपको याद आता है कि हाँ मैंने वहाँ पर कमेंट किया था, तो वो आपको याद आता है। इसलिए कहीं भी कोई भी चीज़ को छोटा मत समझिए। प्रिपरेशन में जो भी चीज़ आपको आगे लेकर जाती है, छोटी सी चीज़, छोटी चीज़ क्यों ना हो, वो आपको हेल्प ज़रूर करती है। वो आपने सुना है ना, जब, अ, राम सेतु बन रहा था उस टाइम पर छोटी जो गिलहरी है वो भी छोटे-छोटे पत्थर उठाकर लेकर जा रही थी। अगर वो ये सोचती कि छोटे पत्थर से हो ही क्या जाएगा, तो फिर वो अपना सपोर्ट जो है वो कभी नहीं दे पाती और आज हम गिलहरियों के बारे में बात नहीं कर रहे होते। तो इसलिए हर किसी का नाम इतिहास में लिखा जाता है जो छोटी सी छोटी कोशिश करके भी बड़े से बड़ा काम करता है। तो इसलिए मैप बेस्ड एक्सरसाइज में पार्टिसिपेट कीजिए और जो भी आपको लगता है वो ज़रूर लिखिए, ठीक है। चलिए, तो डाउनलोड कीजिए M M academy app. M M academy app पर आपको वेरियस कोर्सेज जो है वो देखने को मिलेंगे। Modern history, ancient history, geography, polity, governance, ethics, economy, current affair, social development, मतलब G S one two three four आपको मज़ा आ जाएगा। तो इसलिए डाउनलोड कीजिए एम एम अकेडमी ऐप, क्योंकि यहाँ पर लोएस्ट प्राइस में हाईएस्ट क्वालिटी कंटेंट देखने को मिलता है। बाकी जगहों पर जितना आपको एक महीने का देना पड़ता है उससे भी कम में आपको एक साल का जो है वो मिल जाता है, एंड प्लस पर्सनल गाइडेंस भी मिलता है। इसीलिए डाउनलोड कीजिए एम एम अकेडमी ऐप और वीडियोज़ को एंजॉय कीजिए।
तो आज हम यहाँ पर टेंथ मई का जो एनालिसिस है वो देखने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले तो हम यहाँ पर Indian Express पर नज़र डालेंगे, क्योंकि हम दोनों न्यूज़पेपर देखते हैं, Indian Express and the Hindu. तो जो भी नए ज्वाइन हुए हैं उनको मैं बता दूं कि हम यहाँ पर न्यूज़पेपर एनालिसिस जो होता है उसमें Indian Express and the Hindu दोनों ही न्यूज़पेपर के जो एडिटोरियल्स हैं उनको देखते हैं, एंड अगर कोई बहुत ही एक्स्ट्राऑर्डिनरी न्यूज़ निकल कर आती है उसको भी हम कवर करते हैं। तो यहाँ पर Indian Express जब हम देखते हैं तो हमें पहला पेज ये देखने को मिलता है एडिटोरियल का। इसमें अगर आप देखोगे अ लिस्ट ऑफ डोंट, देखिए जो उत्तर प्रदेश में हालात चल रहे हैं, तो उत्तर प्रदेश जिस तरीके से पेंडेमिक को टैकल कर रहा है तो वैसा नहीं करना है, समझ रहे हो। मतलब जैसे कपिल शर्मा के शो में क्या हुआ था एक बार, जॉनी लीवर, देन उसके बाद मतलब वो वाली का, कास्ट है ना, कौन सा है, हीरो नंबर वन, तो वो पूरी स्टार कास्ट आई थी। अब उसमें जो राजपाल यादव है, जॉनी लीवर है, है ना, वरुण धवन है, देन उसके बाद सारा खान है, तो ये सब लोग आए थे। तो उसमें जो वो छोटे वाले हैं ना, वो आ, क्या नाम है उनका, राजपाल यादव। तो राजपाल यादव जी जो है उनको उन, उनको बोला गया कि मतलब किस तरीके से आप जॉनी, क्योंकि जॉनी लीवर काफ़ी सीनियर एक्टर है, तो उन्होंने कहा था कि मैं जॉनी लीवर को देख के ये पता चला कि क्या नहीं करना है। मतलब क्या होता है कि एक चीज़, अब वो पता नहीं उन्होंने किस वे में बोला, एक सटायर तरीके से बोला या फिर एक अलग तरीके से बोला, लेकिन ऐसा कहा जाता है कि आ, मतलब जो इंसान है सामने क्या नहीं करना है वो भी हम सीख सकते हैं। तो वहाँ पर उत्तर प्रदेश जो है उसमें क्या नहीं करना है, क्या हमें नहीं करना चाहिए वो, क्योंकि जो भी वो कर रहे हैं सब फेलियर है, ऐसा यहाँ पर बेसिकली एडिटोरियल के थ्रू बोला जा रहा है। तो आप आपको समझ में आ गया होगा ये कंप्लीटली पॉलिटिकल है, तो इसलिए इस एडिटोरियल में घुसने का कोई मतलब नहीं बनता है। देन उसके बाद स्टैंडिंग बाय आवर चिल्ड्रन. अब देखिए ये वाला जो एडिटोरियल है ना, हालांकि एग्जाम पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन फिर भी सोशल अवेयरनेस पर्सपेक्टिव से देखें तो इंपॉर्टेंट हमें देखने को मिलता है। इसमें बोला क्या गया है, देखिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो इसमें बोली गई है वो बोली गई है कि बच्चों पर जो इम्पैक्ट बढ़ रहा है पेंडेमिक की वजह से। मतलब अभी जो बच्चे हैं, सोचिए जो बच्चे सोचते हैं एंड देन उसके दिमाग में वो चीज़ बैठ जाती है, क्योंकि बच्चों के दिमाग में जो भी वो देख रहे हैं वो इतना इतना सटीक तरीके से, इतना परमानेंटली बैठ जाता है कि हो सकता है कि अगर वो कोई पॉजिटिव चीज़ देखे तो ज़िंदगी भर पॉजिटिव रहे, अगर वो कोई नेगेटिव चीज़ देखे तो ज़िंदगी भर ट्रॉमा में रहे, ऐसा भी हो सकता है। अब जैसा कि फॉर एग्जांपल अगर कोई बच्चा है, उसने अगर बचपन से देखा है कि नहीं जो लोग हैं जो वल्नरेबल्स हैं उनकी हेल्प करते रहनी चाहिए, तो बड़ा होकर भी खुद उसके आचरण में वो चीज़ दिखेगी कि हाँ वल्नरेबल्स जो है उनको हेल्प कर रहा है। और अगर किसी ने बंदूक, गुंडागर्दी, यही सारी चीज़ें देखी है तो आगे बढ़ने के बाद वो भी वही चीज़ करेगा मोस्ट प्रोबेबली। ऐसा हर किसी में नहीं होता है, हंड्रेड परसेंट नहीं होता है, लेकिन क्या होता है बच्चों में वो चीज़ जो है वो बैठती है। तो इसीलिए इसीलिए यहाँ पर जो भी अभी पेंडेमिक के दौरान चल रहा है, जो बच्चे हैं उन पर कितना बुरा असर जो है वो पड़ रहा है, क्योंकि कॉन्स्टेंटली अगर आप देखोगे तो वो न्यूज़ में ये हो रहा है, इतना बुरा अवस्था हो रही है, जो माइग्रेंट वर्कर्स है, मतलब सभी जो है नेगेटिव न्यूज़ उसको देखने को मिल रही है, तो वही चीज़ जो उनके दिमाग में बैठ जाती है, ट्रॉमा में भी जा सकते हैं। इवन जो घर के मेम्बर्स है वो धीरे धीरे कई बच्चों के घर पे कम होते जा रहे हैं, क्योंकि कोविड जो है वो हो रहा है, क्योंकि कोविड होने के बाद फिर से घर पे लाते नहीं है, सीधा वहीं के वहीं से क्रिमेशन कर दिया जाता है। तो मतलब बहुत सारे बच्चों के वहाँ पर ऐसा हो रहा है कि वो एक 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 करके फैमिली मेम्बर जो है वो कम होते जा रहे हैं। तो ये भी चीज़ हमें देखने को मिल रही है। तो इससे क्या हो रहा है, काफ़ी ट्रोमा में वो जा सकते हैं। तो इसीलिए बहुत इंपॉर्टेंट है जो बच्चे हैं उनके साथ यहाँ पर खड़े होना, जो बच्चे हैं उनको यहाँ पर सही काउंसलिंग जो है वो प्रोवाइड करना, जो बच्चे हैं उनको यहाँ पर सही जो गाइडेंस है वो प्रोवाइड करना, एंड जो भी नेगेटिविटी है उससे यहाँ पर दूर करने की उनको कोशिश करना। तो ये चीज़ हमें यहाँ पर देखने को, तो इसलिए अगर आपके घर पर भी, मैं ये बेसिकली आर्टिकल के बारे में क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि अगर आपके घर पर भी कोई छोटे अगर बच्चे हैं, समझ लीजिए थर्ड फोर्थ या फिर समझ लीजिए सेकेंड स्टैंडर्ड तक के कोई बच्चे हैं, तो जितना हो सके उनके सामने ये जो नेगेटिव न्यूज़ होती है इसको पोर्ट्रे ना करें। जो नेगेटिव न्यूज़ है उससे निकल कर उनको अपॉर्चुनिटी किस तरीके की हो सकती है आगे वो डिस्कस करें। हम अगर ये सोचेंगे कि नहीं पेंडेमिक ने सब कुछ तबाह कर दिया है, पेंडेमिक ने सब कुछ बर्बाद कर दिया है, पेंडेमिक जो है बहुत बुरा है, अब कुछ ऊपर आगे नहीं हो सकता है, तो वो उसकी मेंटल स्टेट बन जाएगी, वो उसके दिमाग में बैठ जाएगा कि नहीं, अगर मतलब उसकी मेंटल स्टेट ऐसी हो जाएगी, कोई भी अगर आपदा आती है, कोई भी प्रॉब्लम आती है, तो वो आगे जाकर यही सोचने लग जाएगा या लग जाएगी कि अब नहीं कुछ नहीं हो सकता है। लेकिन अगर हम हमारा अप्रोच चेंज कर सकते हैं, करते हैं उनके साथ बात करते समय, उनके सामने बात करते समय कि इतनी बड़ी प्रॉब्लम है लेकिन फिर भी देखो हम कैसे इससे बाहर निकल सकते हैं, लेकिन फिर भी देखो कैसे इससे बाहर निकलने का एक रास्ता हमें देखने को मिल सकता है, या फिर क्या अपॉर्चुनिटीज़ इसके साथ भी हो सकती है। जब अपॉर्चुनिटीज़ की बात करते हैं तब उनको जो भी उनके लाइफ में आगे भी प्रॉब्लम आएगी तो उसमें भी वो वही चीज़ ढूंढेंगे, अपॉर्चुनिटी जो ढूँढने की कोशिश करेंगे। इसलिए मैं आपसे दरख्वास्त करता हूँ कि अगर आपके घर में छोटे बच्चे हैं तो उनके साथ अपॉर्चुनिटी वाली बातें कीजिए रैदर देन नेगेटिव बातें करने की, या फिर जो देख भी रहे हैं उससे भी उनको एक पॉजिटिव जो है एस्पेक्ट देने की कोशिश कीजिए। तो ये चीज़ यहाँ पर बतानी थी। नेक्स्ट अगर हम आगे बढ़ते हैं तो इसमें हमें देखने को मिलता है नेक्स्ट पेज पर सेकेंड वेव डबल चैलेंज। तो वही आ रहा है सेकेंड वेव जो निकल कर आ रही है, देन उसके बाद डबल चैलेंज जो यहाँ पर हो रहा है, तो ये कुछ खास नहीं है। देन उसके बाद यहाँ पर अगर हम देखते हैं तो डिसइंफॉर्मेशन क्राइसिस। अब देखिए डिसइंफॉर्मेशन क्राइसिस जो है ये बेसिकली आपने देख लिया है कि ये जो हमारे मिनिस्टर हैं उनके द्वारा लिखा गया है, इसलिए पॉलिटिकल तो होगा ही, लेकिन यहाँ से हम जो पॉलिटिकल सिनारियो नहीं है उसके बारे में बात करेंगे। टॉपिक है हमारा डिसइंफॉर्मेशन, मतलब जो फेक न्यूज़ निकलती है उसके बारे में हम यहाँ पर बात करेंगे। तो जिससे क्या होगा कि अगर आपको मेंस में फेक न्यूज़ पर क्वेश्चन आता है तो आप इजीली उसका जवाब दे पाओगे। तो फेक न्यूज़ के बारे में काफ़ी डिटेल इन्फॉर्मेशन हम यहाँ पर देखने वाले हैं, मतलब ये आर्टिकल के बियॉन्ड।
Then उसके बाद बंगाल में ये भी पॉलिटिकल है तो ये भी हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। Then उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं तो एक्सप्लेन सेक्शन हमें देखने को मिलता है। एक्सप्लेन सेक्शन में यहाँ पर है black fungus. Black fungus Covid patient जो है उसमें हमें देखने को मिल रहा है। तो ये क्या है, किस तरीके से फैल रहा है, इसकी वजह से आंखें जाती है, जॉ लाइन चली जाती है, तो ये सारी चीज़ें हम यहाँ पर देखेंगे, तो इसको हम डिटेल में कवर करेंगे। Then उसके बाद यहाँ पर अगर हम देखते हैं तो Nepal Covid crisis mirrors India, तो ये इंपॉर्टेंट नहीं है, इसमें से कुछ भी खास नहीं है। Then यहाँ पर डेब्रीज जो है फ्रॉम चाइना रॉकेट, देखिए कल ही जो शशांक सर है उन्होंने हमारे ही चैनल पे इस टॉपिक के बारे में डिस्कशन किया हुआ है, तो उसमें आपको इस रॉकेट के बारे में जो भी चीज़ें हैं वो सब कुछ वहाँ पर मिल जाएगी। Then उसके बाद The Hindu में अगर हम आते हैं तो The Hindu में आज कुछ भी इंपॉर्टेंट नहीं है। अगर हम एडिटोरियल देखते हैं एक भी एडिटोरियल इंपॉर्टेंट नहीं है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि जो continuity of Dravidian electoral dominance, तो ये पॉलिटिकल है। Then उसका ट्रिप्स वेवर, तो यहाँ पर यूएसए जो है वो जो चल रहा है ना कि पेटेंट जो है वो यहाँ पर वेवर कर देना चाहिए, जो हमने दो दिन कंटिन्यू लगातार हमने एडिटोरियल्स के बारे में कवर किया हुआ है, ट्रिप्स के बारे में डिटेल में देखा हुआ है, अलग अलग पेटेंट्स है ना, ये सब जो होते हैं उसके बारे में हमने कवर किया हुआ है। तो इसलिए अब अगेन उसमें कोई इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पर खास चीज़ें निकले, बस यही है कि यूएसए जो है वो मान गया है, ऐसी वैसी चीज़ें हमें देखने को मिल रही है। लेकिन उसके बाद भी कई सारे उसमें कॉम्प्लिकेशंस आने वाले हैं, क्योंकि हर एक कंट्री का अपना अपना होता है। तो अगर ये मान भी जाते हैं सब, स्टिल वहाँ पर जो कंट्रीज है उनको भी उसमें चेंजेस जो है वो करने पड़ेंगे। Then उसके बाद अगर हम यहाँ पर बात करते हैं नेक्स्ट चीज़ पर, तो अगेन यहाँ पर पॉलिटिकल, यहाँ पर अगर हम बात करते हैं parody in the time of tragedy, तो ये भी ट्रेजेडी जो है वही मतलब कोरोना जो है उसी के बारे में यहाँ पर बात हो रही है। Back in the shortage economy, हर चीज़ का शॉर्टेज जो है वो हमें देखने को मिल रहा है। ऑक्सीजन सिलेंडर्स बोलिए, वैक्सीन बोलिए, बेड्स बोलिए, जो भी यहाँ पर शॉर्टेज हमें देखने को मिल रहा है। एंड इवन सिर्फ हम हेल्थ केयर सिस्टम नहीं तो बाकी भी अगर चीज़ें देखते हैं उसमें भी हमें यही अवस्था जो है वो देखने को मिल रही है। तो यही सारी चीज़ें मतलब कुछ घिसी पिटी बातें हैं जो हमने देखी हुई है ऑलरेडी, तो इसलिए कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है। इसलिए मैं बोलता हूँ कि सारे जो हमारे lectures होते हैं वो अच्छे ढंग से कवर किया कीजिए, रोज़ देखा कीजिए, जिससे कि आपका कोई भी एडिटोरियल जो है वो मिस ना हो। और जो ऐसा सोच रहे हैं कि अभी अभी हमने स्टार्ट किया है तो फिर पुराना कैसे देख ले, देखिए जो पेपर है वो मैं जैसा हमेशा बोलता हूँ, पेपर जो है वो बासा होता है जिनको सिर्फ इन्फॉर्मेशन चाहिए होती है उनके लिए, मतलब जो सिर्फ इन्फॉर्मेशन के लिए देखते हैं कि क्या चल रहा है दुनिया में, क्या नेगेटिव आ रहा है, ये सब। लेकिन जिनको नॉलेज चाहिए होता है, जो इनको एग्जाम क्लियर करनी है उसके लिए नॉलेज ज़रूरी है, जिनको नॉलेज चाहिए होता है उनके लिए ये जो newspaper है कभी बासा नहीं होता है। इसलिए last one year, last one and half year, last two years के न्यूज़ हमें देखने को मिलते हैं। इसलिए अगर आप पिछले भी newspaper देखो, क्योंकि काफ़ी लोग देख रहे हैं, पिछले भी newspaper जो है वो देख रहे हैं, क्योंकि वो कमेंट भी करते हैं काफ़ी पुराने पुराने newspaper पर, मतलब वो काफ़ी पुराने टाइम से देखते आ रहे हैं, ठीक है, अभी देख रहे हैं काफ़ी पुराने वाले newspaper, तो इसलिए कभी पुराने नहीं होते newspaper. ये जो है सिर्फ आपको इन्फॉर्मेशन जो है, नॉलेज जो है वो यहाँ पर कंटिन्यूसली मिलती रहती है। तो इसलिए ज़रूर यहाँ पर जो सारे lectures है वो देखिए।
तो आइए यहाँ पर हम बात करते हैं सबसे पहले तो ब्लैक फंगस के बारे में, कोविड पेशेंट में जो यहाँ पर फैल रहा है तो उसके बारे में यहाँ पर चर्चा करेंगे। तो ब्लैक फंगस कोविड पेशेंट में इतने ज़्यादा मात्रा में देखने को मिल रही है जिसकी वजह से लोगों की आंखें जा रही है, जो जॉ है उसको निकालना पड़ रहा है सर्जरी के थ्रू, तो काफ़ी कॉम्प्लिकेशंस हमें देखने को मिल रहे हैं। और अगर आप देखोगे तो काफ़ी रेयर डिसीज़ है, लेकिन फिर भी काफ़ी ज़्यादा मात्रा में हमें कोविड पेशेंट्स में देखने को मिल रही है। तो क्या है ये ब्लैक फंगस और क्यों यहाँ पर फैल रही है, क्या इसके सिम्टम्स होते हैं, क्या इसके ट्रीटमेंट हमें देखने को मिलती है, ये सभी चीज़ों को हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले तो कॉन्टेक्स्ट देखते हैं। कॉन्टेक्स्ट में जब हम देखने को मिलता है तो हमें देखते हैं कि यहाँ पर रेयर है लेकिन सीरियस फंगल इन्फेक्शन है। ठीक है, ये इन्फेक्शन जो है वो हमें देखने को मिलता है। फंगल इन्फेक्शन जो फंगस के द्वारा होता है काफ़ी रेयर है लेकिन काफ़ी सीरियस है। इसको म्यूकोरमाइकोसिस ये भी कहा जाता है और उसी के साथ साथ कोलोक्वेली एक ब्लैक फंगस के नाम से भी जाना जाता है। और डिसीज जो है ऑफन यहाँ पर स्किन इसको अफेक्ट करती है, उसी के साथ साथ लंग्स एंड ब्रेन जो है उसको भी यहाँ पर ये अफेक्ट करती है। तो अब क्या है ये ब्लैक फंगस और क्यों यहाँ पर कोविड पेशेंट्स में फैलती हुई देखने को मिल रही है, कैसे कोविड पेशेंट्स में ही ये फैलती है? तो आइए यहाँ पर जानते हैं। सबसे पहले तो डिसीज क्या है। देखिए ये अगर हम देखते हैं मुकोरमाइकोसिस, ये एक ब्लैक फंगस जिसको कहा जाता है, या फिर जाइगोमाइकोसिस ये भी कहा जाता है। एक सीरियस लेकिन रेयर फंगल इन्फेक्शन है जो ग्रुप ऑफ मोल्ड्स जिनको म्यूकोरमाइसेटिस कहा जाता है, इसके द्वारा ये स्प्रेड की जाती है। अब कहा जाता है, कहा जाता है, कहा जाता है, बहुत ज़्यादा बार हो गया है ना। <laughs> देन उसके बाद मेनली अफेक्ट करता है लोगों को जो मेडिकेशन पर है, मतलब समझ रहे हो आप यहाँ पर जो समझ रहे हो, समझ रहे हो जो यहाँ पर मेडिकेशन पर है, मतलब जिनको जो दवाएं ले रहे हैं, जो एंटीबायोटिक्स ले रहे हैं, जिनको ऑलरेडी कोई ना कोई डिसीज़ है या फिर डिसीज़ से वो रिकवर हो रहे हैं, तो ऐसे जो लोग हैं उनको ये ज़्यादा मेनली जो है वो अफेक्ट करता है। तो इससे हमें ये पता चलता है कि अगर जिनकी सर्जरी हुई है तो वो भी मेडिकेशन पर हो सकते हैं, जिनको कोई डिसीज़ ऑलरेडी कोई डिसीज़ हुआ है उनको भी अफेक्ट कर सकता है। मतलब क्या है कि जब भी कोई हमें डिसीज़ होता है, जब भी कोई सर्जरी वर्जरी होती है तो हम ज़्यादा वल्नरेबल होते हैं, क्योंकि हमारी जो इम्यून सिस्टम है वो उतनी स्ट्रांगली काम नहीं करती है। तो इसका मतलब तो यही है कि यहाँ पर जो ब्लैक फंगस है ये बेसिकली इम्यून सिस्टम जो है उस पर डिपेंडेंट है। यहाँ पर ये एबिलिटी जो है एनवायरमेंटल पैथोजेंस को फाइट करने के लिए वो यहाँ पर रिड्यूस कर देता है। हाँ, जो हम यहाँ पर अभी बोल रहे थे वो चीज़ नेक्स्ट ही लाइन में हमें देखने को मिल गई कि जो एबिलिटी है एनवायरमेंटल पैथोजन से फाइट करने की, हमारी जो एबिलिटी है वो ये रिड्यूस कर देता है। यहाँ पर सिनुसिस या फिर लंग्स जैसे इंडिविजुअल्स यहाँ पर अफेक्ट होते हैं जब वो फंगल स्पोर्स को इनहेल करते हैं एयर में से, मतलब ये क्या है, एयर में हमें देखने को मिलते हैं एंड then ये फंगल जो स्पोर्स हैं उसको इनहेल करने के बाद हमारे लंग्स को इन्फेक्ट करते हैं, जैसे कि कोरोना वायरस जो है वो भी इन्फेक्ट करता है।
अब यहाँ पर टाइप्स अगर हम देखते हैं तो टाइप कौन कौन से हैं, तो पहला टाइप हमें देखने को मिलता है राइनो सेरेब्रल सिनस या फिर ब्रेन म्यूकोरमाइकोसिस। इसमें अगर आप देखोगे इन्फेक्शन जो है सिनसस ये ब्रेन तक स्प्रेड होता है। मोस्ट कॉमन है अनकंट्रोल्ड डायबिटीज जिनको होती है या फिर किडनी ट्रांसप्लांट होता है उन लोगों में। तो ये आपको ऐसे क्वेश्चन आ सकते हैं कि ये जो है ये बेसिकली किससे रिलेटेड है, है ना, एंड ये कहाँ पर हो सकता है, या फिर इसके रिगार्डिंग आपको स्टेटमेंट जो है वो दे दिए जा सकते हैं, क्योंकि बहुत सारे टाइप है तो टाइप में आपको स्टेटमेंट दे दिए जाएंगे और उलट फेर कर दिया जाएगा, तो ऐसे भी क्वेश्चन आपको आ सकते हैं। Then उसके बाद नेक्स्ट अगर हम देखते हैं तो पुल्मोनरी लंग म्यूकोरमाइकोसिस, इसमें मोस्ट कॉमन टाइप है आ, लोगों में जिनको कैंसर होता है, ऑर्गन ट्रांसप्लांट होता है या फिर स्टेम सेल ट्रांसप्लांट जो है वो देखने को मिलता है। Then उसके बाद अगर हम आते हैं तो हमें गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल म्यूकोरमाइकोसिस ये देखने को मिलता है, मोर कॉमन है among young children than adults, ठीक है, मतलब यंग चिल्ड्रन में ज़्यादा होता है, स्पेशली जो प्री मैच्योर या फिर लो बर्थ वेट इन्फेंट्स होते हैं एक महीने से एज के कम वाले। अब इसमें अगर आप देखोगे तो एंटीबायोटिक्स, सर्जरी, मेडिकेशन ये जिनको शुरू है तो वहाँ पर हमें ये ज़्यादा होता हुआ देखने को मिलता है, देखने को मिलता है, देखने को मिलता है। <laughs> Then next आते हैं यहाँ पर क्यूटेनियस म्यूकोरमाइकोसिस स्किन। ये तो ये मतलब टंग ट्विस्टर है यार, जो मतलब मेडिकेशन करते हैं, है ना, सही में काफ़ी उनकी टंग जो है वो काफ़ी स्ट्रांग हो जाती होगी, काफ़ी साफ हो जाती होगी, जो भी प्रोनाउंसिएशन है वो काफ़ी अच्छे तरीके से निकलते होंगे, क्योंकि इतने कठिन कठिन शब्द होते हैं, कमाल है जो भी मतलब डॉक्टर कर रहे हैं, कमाल है। और सही में एक बहुत ही ज़बरदस्त तरीके का प्रोफेशन हमें देखने को मिलता है। Occurs after the fungi enter the body through the break in the skin. यहाँ पर हमारे स्किन में अगर कोई ब्रेक हो जाता है तो फिर उसमें से ये एंटर करता है। मोस्ट कॉमन है जो यहाँ पर इम्यून सिस्टम जिनकी काफ़ी वीक होती है, क्योंकि इम्यून सिस्टम अगर वीक है तो मतलब हमारा जो शरीर है वो उस फंगस से लड़ने के लिए तैयार नहीं है और इस वजह से वो हमारे शरीर को इन्फेक्ट करता जाता है। क्लियर है? Then उसके बाद आता है डिसिमिनेटेड म्यूकोरमाइकोसिस। जब इन्फेक्शन जो है स्प्रेड होता है थ्रू ब्लड स्ट्रीम्स और बाकी बॉडी पार्ट जो है उसको भी अफेक्ट करता है, क्योंकि हमारे ब्लड जो है वो यहाँ से वहाँ जाता रहता है। तो समझ लीजिए यहाँ पर अगर इन्फेक्ट हुआ है then ये यहाँ से वहाँ तक चला जाएगा और यहाँ पर भी हमें वो देखने को मिलेगा। मोस्ट कॉमनली अफेक्ट करता है ब्रेन को, लेकिन ये दूसरे जो ऑर्गन्स है जैसे कि स्प्लीन हो गया, हार्ट हो गया, स्किन हो गया, उसको भी ये इन्फेक्ट करता है। तो ये टाइप हो गए इसके। Then उसके बाद अगर हम देखते हैं तो क्या होता है जब ये कॉन्ट्रास्ट कॉन्ट्रैक्ट में आते हैं तब होता क्या है अगर ये घुस गया तो। तो इसमें जो सिनोसिटीज़ है, नेसल ब्लॉकेज है, कॉन्जेशन है, नेसल डिस्चार्ज है, ब्लैकिश या फिर ब्लडी, वो भी हमें देखने को मिलता है। Then local pen जो है चीक बोन पर one sided facial plane, numbness जो है, स्वेलिंग जो है वो यहाँ पर हो जाता है। ब्लैकिश डिस्कलरेशन यहाँ पर जो नोज है, प्लेटलेट्स है, उसमें हमें पैलेट्स है, उसमें हमें देखने को मिलता है। देन उसके बाद जो टीथ जॉ इन्वॉल्वमेंट है वो यहाँ पर लूज होने लग जाती है। देन उसके बाद जो हमारा विजन है वो यहाँ पर ब्लर हो जाता है, आंखें काफ़ी स्वलन हो जाती है, आंखें में काफ़ी दर्द शुरू हो जाता है, इसलिए कहीं इसमें आंखें जो है वो भी निकालनी पड़ती है। देन यहाँ पर नेक्रोसिस स्किन लीजन ये यहाँ पर होता है, चेस्ट पेन हमें देखने को मिलता है, ठीक है, रेस्पिरेटरी सिस्टम जो है काफ़ी ख़राब हो जाती है। तो ये सारी सिचुएशन यहाँ पर होती है। देन उसके बाद ट्रीटमेंट क्या है, ट्रीटमेंट क्या हो सकती है, तो इसमें अगर हम देखते हैं तो म्यूकोरमाइकोसिस मेनली यहाँ पर सर्जरी जो है उसकी रिक्वायरमेंट होती है, सर्जरी करनी पड़ती है। और इसमें अटमोस्ट इंपॉर्टेंट है कंट्रोल डायबिटीज़। डायबिटीज़ जो है वो काफ़ी हानिकारक हो जाता है अगर डायबिटीज़ है, क्योंकि हमने देखा है कि अगर हाई डायबिटीज़ है तो वही प्रॉब्लम जो है काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाते हैं। एंड देन उसके बाद स्टीरॉयड यूज़ जो है वो यहाँ पर रिड्यूस करना, देन उसी के साथ यहाँ पर एडिक्वेट सिस्टमेटिक हाइड्रेशन जो है वो मेंटेन करना, तो ये यहाँ पर अटमोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ जो है वो हो जाती है। देन उसके बाद यहाँ पर सर्जरी जो है किस तरह की लगती है, यहाँ पर अपर जॉ जो है वो निकाल दिया जाता है, इवन कई बार आंखें जो है वो भी निकालनी पड़ती है। तो मतलब आप समझ रहे हो कितनी बुरी अवस्था यहाँ पर हो जाती है और कितना बुरा परिणाम जो है ये म्यूकोरमाइकोसिटीज जो है उसके द्वारा हमें देखने को मिलता है। अब यहाँ पर ये है क्या, जब हम बात करते हैं म्यूकोरमाइसिटीज, ये ग्रुप ऑफ फंगी है, ठीक है, ग्रुप ऑफ फंगी है जो म्यूकोरमाइकोसिस ये कॉज करता है और प्रेजेंट होता है throughout the environment. Throughout the environment में हमें देखने को मिलते हैं। पर्टिकुलरली अगर हम बात करते हैं सॉइल में, है ना, जो डिकेइंग ऑर्गेनिक मैटर्स होते हैं जैसे लीव्स हो गए, कंपोस्ट हो गए, पाइल्स हो गए, एनिमल डंग हो गया, several different type of fungi जो है वो यहाँ पर म्यूकोरमाइकोसिस कॉज करते हैं, जो साइंटिफिक ऑर्डर म्यूकोरलाइज इससे बिलोंग करते हैं। मोस्ट कॉमन टाइप जो है जो यहाँ पर होता है वो है रोजो जो है Rhizopus and species and Mucor species. Then most common जो होते हैं सॉइल देन इन एयर, ठीक है, सॉइल में ज़्यादा पाए जाते हैं as compare to air. Summer, ये स्टेटमेंट आपको पूछा जा सकता है कि ये एयर में ज़्यादा पाए जाते हैं एज कंपेयर टू सॉइल, है ना, या फिर एयर में सबसे ज़्यादा पाए जाते हैं कंपेयर टू अदर थिंग्स। तो यहाँ पर सॉइल में मोस्ट कॉमन है then the air. In summer ये फॉल देन इन विंटर और स्प्रिंग। फंगी जो है ये हार्मफुल नहीं होते मोस्ट कॉमन लोगों को, क्योंकि यहाँ पर उनकी इम्यून सिस्टम जो है वो स्ट्रांग होती है, है ना, लेकिन जिनकी यहाँ पर इम्यून सिस्टम वीक हो गई है तो उनको ये काफ़ी बुरी तरीके से इन्फेक्ट कर देते हैं। तो ये चीज़ यहाँ पर इंपॉर्टेंट है। तो अब मैं उम्मीद करता हूँ आपको यहाँ पर पूरी जानकारी जो इसके बारे में मिल गई होगी। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर डिसइंफॉर्मेशन क्राइसिस जो एडिटोरियल है उसके बारे में यहाँ पर हम बात करते हैं। तो बेसिकली हम इसमें बात करने वाले हैं फेक न्यूज़ की। जो फेक न्यूज़ यहाँ पर स्प्रेड होती है, तो फेक न्यूज़ क्या है, उसके वजह से क्या परिणाम होते हैं, क्या कंसर्न्स है, क्या हम कर सकते हैं, क्या गवर्नमेंट ने करना चाहिए, ये सारी चीज़ें हम यहाँ पर जानने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले तो क्या है फेक न्यूज़ क्या है, क्योंकि अगर आप देखोगे तो फेक न्यूज़ कंटिन्यूसली चलती रहती है। मतलब भले ही वो आ, हमारा मतलब कोई भी मतलब जो गवर्नमेंट के इनिशिएटिव्स होते हैं उससे लेकर हो जाए, या फिर जो भी यहाँ पर वैक्सीनेशन ड्राइव है उससे लेकर हो जाए, या फिर जो पेंडेमिक है उससे लेकर हो जाए, या फिर जो ऑक्सीजन जो कमतरताएं हो रही है उसको लेकर हो जाए, तो अलग-अलग जगहों पे अलग-अलग चीज़ें जो हैं कई बार होती रहती है। इनफैक्ट जो यहाँ पर फेक न्यूज़ है वो हमें कम्युनलिज्म के लिए भी देखने को मिलती है कि अलग-अलग जो रिलीजन्स है उनके अगेंस्ट में यहाँ पर वीडियोज़ जो है वो यहाँ पर बना दिए जाते हैं, है ना। तो ये भी हमें देखने को मिलता है। तो यहाँ पर फेक न्यूज़ के बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन रहना ज़रूरी है। ये एडिटोरियल या फिर ये आर्टिकल देखने के बाद आप कोई भी अगर आपको क्वेश्चन फेक न्यूज़ पे आता है तो आपको बस यही पॉइंट जो है वो झाड़ देना है, क्योंकि फेक न्यूज़ के बारे में कुछ चेंज नहीं होने वाला है। यही सारी चीज़ें रहें, यही सारी चीज़ें आपको रट्टा मारकर वहाँ पर वोमिट कर देनी है, ठीक है। तो आइए जानते हैं फेक न्यूज़ के बारे में। तो इसमें अगर हम देखते हैं सबसे पहले क्या है, तो ये काइंड ऑफ येलो जर्नलिज्म है। तो आपको सीधा आ सकता है कि येलो येलो जर्नलिज्म क्या है, ठीक है। जैसे कि एक हमें टैक्स देखने को मिलता है पिंक टैक्स, तो पिंक टैक्स ये क्या होता है, तो ऐसे क्वेश्चन जो है कई बार आपको आते हैं। पिंक टैक्स के बारे में वीडियो में लेकर आऊँगा। तो इस तरीके से हमें देखने को मिलता है। तो यहाँ पर एक काइंड ऑफ येलो जर्नलिज्म है, ये इंटर इंटेंशनल मिस इन्फॉर्मेशन हैक्स जो है ये यहाँ पर कॉज किया जाता है। अब डिस्ट्रीब्यूटेड थ्रू, किसके थ्रू डिस्ट्रीब्यूट होता है? कन्वेंशनल प्रिंट जो होते हैं हमारे नॉर्मल जो न्यूज़पेपर ये सब, ब्रॉडकास्टिंग न्यूज़ मीडिया जो होते हैं, internet based social media. Social media तो मतलब हब है यार फेक न्यूज़ के लिए। इतनी फेक न्यूज़, इतनी फेक न्यूज़ कि वहाँ पर, और वो शेयर होती है काफ़ी सारे, मतलब जो अच्छे, मतलब मेरे साथ जो, जो ग्रेजुएशन में थे वो लोग फेक न्यूज़ स्प्रेड करते हैं, लिंक स्प्रेड करते हैं। लिंक के नीचे अगर देखा जाए तो लिंक के नीचे वो जो सोर्स होता है उसी में लिखा हुआ होता है फेक न्यूज़ डॉट कॉम, इस तरीके से कई सारी लिंक होती है, फिर भी वो चीज़ जो है वो शेयर करते हैं। तो ये चीज़ कमाल की लगती है कि मतलब थोड़ा क्रॉस चेक तो किया जाना चाहिए। इंटेंशनली रिटर्न किया जाता है in order to gain financially and political यहाँ पर गेन जो है वो उनको मिले, इसके वजह से यहाँ पर ये सारी चीज़ें की जाती है। इसमें फॉल्स हेडलाइन जो है वो यहाँ पर लगाई जाती है जिससे कि अटेंशन जो है लोगों का कैप्चर किया जा सके। कई बार हम यूट्यूब पर भी देखते हैं कि बहुत ही ग्लैमरस जो थंबनेल है वो बनाया जाता है एंड अंदर अगर आप देखोगे तो कुछ और ही होता है, या फिर बाहर से बहुत ही ज़बरदस्त थंबनेल बनाया जाता है एंड अंदर जो हमारे एग्जाम पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट चीज़ कुछ नहीं निकलती है। अब पहले तो ये मतलब जो कॉमेडी वीडियोस बोलिए या फिर जो पॉलिटिकल वीडियोस बोलिए उसी में होता था। आजकल तो इन हमारे जो एजुकेशन सेक्टर है इसमें भी बहुत ज़्यादा देखने को मिलता है, बहुत ज़्यादा। मतलब कई सारे ऐसे चैनल्स हैं अब तो उन्होंने वही शुरू कर दिया है कि सिर्फ थंबनेल जो है वो लगाओ और अंदर देखोगे आप तो वही इन्फॉर्मेशन जो थंबनेल के ऊपर देखती हैं वही इन्फॉर्मेशन, मतलब एक लाइन होती है सेम न्यूज़पेपर की, एक लाइन होती है उस पर पूरा वीडियो बना लेते हैं सात आठ मिनट का। लो साला मतलब खेलो लो एस्पिरेंट्स की ज़िंदगियों के साथ। तो ये हमें देखने को मिलता है। देन उसके बाद यहाँ पर कॉजेस अगर हम देखते हैं तो हमें देखने को मिलता है सबसे पहले तो इंटरनेट। इंटरनेट एक बहुत बड़ा कॉज है, है ना।
कि इंटरनेट फ्री है भाई साहब, करो, शेयर करो जितना करना है, जो शेयर करना है करो, जो होता है वो करो। ऑथेंटिसिटी जो है वो यहाँ पर चेक नहीं की जाती है। अगर हम एक बार ऑथेंटिक, जैसे मैंने आपको कहा कि बहुत सारे ऐसे होते हैं नीचे लिखा भी हुआ होता है, कुछ भी होता है, मतलब बहुत सारे तो आप उसको ऑथेंटिकेट बनाने के लिए, जो फेक न्यूज़ वाले ऑथेंटिकेट बनाने के लिए Times of India fake dot com इस तरीके की चीज़ें बना लेते हैं, है ना। मतलब जो मेन, अ, जो चैनल है उसके यहाँ पर जो मेन स्ट्रीम के चैनल्स है, उन मीडिया हाउसेस है, उनके नाम पे वेबसाइट जो है वो बना रहे हैं। देन लैक ऑफ रेगुलेटर, इसको कंट्रोल करने के लिए रेगुलेटर हमें देखने को नहीं मिलता है। देन उसके बाद इमोशंस, यहाँ पर क्या है, लोग क्या, लोग शेयर क्या करते हैं, लोग शेयर करते हैं जो चीज़ उनकी, उनके बिलीफ सिस्टम को सपोर्ट कर रही हो। समझ लो कि अगर मेरी कोई बिलीफ सिस्टम है कि फलाना फलाना जो व्यक्ति है ये बहुत अच्छा काम कर रहा है, अब अगर कोई ऐसा व्यक्ति होगा जो, अ, उस चीज़ को बिलीव नहीं करता होगा तो मैं उसके साथ ज़बरदस्ती शेयर करूँगा या फिर मैं स्टेटस में रख दूँगा, है ना। या फिर जो रिलीजियस चीज़ें होती है, मतलब बहुत सारे ऐसे होते हैं कि, अ, भगवान है या नहीं है, ये जो बिलीफ सिस्टम अलग-अलग बनी हुई है, तो उससे रिलेटेड अगर आप कोई वीडियोस देख लो तो वो आप शेयर कर दोगे। तो इस तरह की चीज़ें हमें यहाँ पर देखने को मिलती है। तो ये कॉजेस होते हैं। डेंजरस कॉन्सिक्वेंसेज इसके क्या है, तो देखिए अलग-अलग सेक्टर में इसके कॉन्सिक्वेंसेज होते हैं। सबसे पहले तो हम पॉलिटिकल सेक्टर में अगर देखते हैं तो यहाँ पर स्पेसिफिक ऑर्गेनाइजेशन या पर्सन को यहाँ पर टारगेट करना, ये एक सबसे बड़ा ड्रॉबैक हमें देखने को मिलता है। क्योंकि क्या होता है कि सीधा पर्सन या ऑर्गेनाइजेशन, स्पेसिफिक ऑर्गेनाइजेशन जो है, वो जब फेक न्यूज़ स्प्रेड होती है तो सीधा टारगेट हो जाते हैं। यहाँ पर वोटर्स का माइंड जो है वो पोलराइज होता हुआ हमें देखने को मिलता है कि सीधा पोलराइज किया जा रहा है कि यार है ही क्या, है ही क्या, इस तरीके से। देन इकोनॉमिक अगर हम देखते हैं तो उसमें इलिटरेट लोग, उनको फाइनेंशियल लूटा जाता है, लुबाड़ा जाता है। सोसाइटी अगर हम देखते हैं तो उसको जो स्पिरिट है कॉमन ब्रदरहुड की, क्योंकि जो कम्युनल वायलेंस है वो फेक न्यूज़ के द्वारा काफ़ी ज़्यादा स्प्रेड होते हैं, तो सोसाइटी में वो काफ़ी हानिकारक हो जाता है। सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से देखते हैं तो यहाँ पर ईजी व्यूअरशिप जो है वो मिल जाती है सेंसेशनल न्यूज़ को प्रमोट करने के लिए। अब आप खुद देखिए ना, यहाँ पर न्यूज़पेपर एनालिसिस है, इस पर आप व्यूज़ देखिए और जो, अ, चैनल पर ही सेंसेशनल जो वीडियोज़ देखने को मिल रहे हैं उसके व्यूज़ देखिए, तो मतलब क्या होता है यहाँ पर डिफरेंस हमें वही देखने को मिलता है। अब हालांकि मैं, अब देखिए मैं यहाँ पर बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड हूँ, मुझे पता है कि नहीं जो स्टूडेंट्स के लिए इंपॉर्टेंट है वो यहाँ पर मेन स्ट्रीम में रहना चाहिए, वो यहाँ पर मेन चीज़ रहना चाहिए। अगर व्यूज़ ही बटोरने होते तो मैं तो फिर यहाँ पर बहुत सारे ऐसे वीडियोस बना सकता था जो बाकी जगहों पर देखने को मिल रहे हैं, बहुत सारे ऐसे बना बना कर स्प्रेड कर सकता था, कुछ भी बना बना कर रख सकता था। लेकिन उससे क्या होगा, उससे आप ही लोगों का नुकसान होगा, तो मैं नहीं चाहता आप लोगों का नुकसान मैं करूँ। इवन अगर आपका एक मिनट भी वेस्ट हो रहा है तो वो भी काफ़ी हानिकारक हो जाता है। तो इसीलिए यहाँ पर, अ, हमें पता चलता है जो व्यूअरशिप है वो अपने आप होती है। मतलब कई बार हमें पता होता है कि ये वाला जो अगर न्यूज़ हम पढ़ रहे हैं, मैं अगर न्यूज़पेपर में न्यूज़ पढ़ रहा हूँ तो मुझे पता होता है हाँ ये वाला जो न्यूज़ है ये वाला बहुत ज़्यादा व्यूज़ गेन कर लेगा, बहुत ज़्यादा व्यूज़ बटोर लेगा, लेकिन स्टिल मैं उसमें जाता नहीं हूँ क्योंकि हमारे एग्जाम पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट नहीं होता है। देन उसका फेथ अगर हम देखते हैं मीडिया में, फेक न्यूज़ जो है ये लोगों का बिलीव जो है वो रिड्यूस कर देता है प्रिंट मीडिया से। क्योंकि देखो ना, अभी अगर हम देखते हैं तो चौथा स्तंभ जो है माना जाता था हमारे मीडिया हाउसेस को, तो अब वो कहाँ है? अब सब लोग न्यूज़ मीडिया हाउसेस को एक अलग ही एंगल से देखते हैं, है ना।
तो ये चीज़ है। Then concern challenges की जब हम बात करते हैं तो यहाँ पर हमें देखने को मिलता है यूज़र जनरेटेड कंटेंट। इसमें सबसे बड़ा चैलेंज तो यही है कि हम जो फेसबुक है, व्हाट्सएप है, इन लोगों को ब्लेम कैसे करें, क्योंकि जो स्प्रेड करने वाले लोग हैं वो तो हम है ना, हम स्प्रेड कर रहे हैं, वो तो एक प्लेटफॉर्म है जहाँ पर स्प्रेड इजीली हो जाता है क्योंकि वहाँ पर मॉब ज़्यादा है। तो अब यहाँ पर वो हाँ, उसमें वो क्या, उनकी गलती क्या है? अगर हम सोर्स देखें तो वो तो हम ही लोग हैं, हम ही लोग ऑथेंटिकेट नहीं कर रहे हैं, है ना। तो यहाँ पर अनरीजनेबल है कि यहाँ पर ब्लेम जो है वो मीडिया, सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर डाला जाए। प्लेटफॉर्म जो है ये सब, ये यहाँ पर क्या है, जनरेट नहीं कर रहे हैं कंटेंट को, है ना। इसे सेंटर को यहाँ पर कंज्यूमर एंड पर एड्रेस करने की ज़रूरत है। Then उसके बाद पायरेसी राइट्स हमें देखने को मिलता है। इसमें सिक्योरिटी रिक्वायरमेंट्स, इसको यहाँ पर कंसिडर किया जाना चाहिए क्योंकि जेन्युइन यूजर जो होते हैं उनकी पायरेसी का यहाँ पर हनन होता है। यहाँ पर हाई एनक्रिप्शन, डेटा लीक जो है फेसबुक, उबेर, ये रिसेंट पास्ट में हमें देखने को मिला है, जिससे क्या होता है कि हमें पता चलता है डेटा बहुत ज़्यादा लीक भी हो सकता है। वेलफेयर जो इंडियंस का एक्चुअल, एक्चुअली अफेक्ट करता है welfare of Indian digital users को, ठीक है। Then jurisdiction issue अगर हम देखते हैं, यहाँ पर स्टोरेज जो है फॉरेन यूजर डेटा, ये यहाँ पर ओन ज्यूरिसडिक्शन इश्यूज जो है उसमें निकल कर आते हैं कि वहाँ पर किस तरीके का लॉ है, क्या कानून है, इस तरीके से। अब इसको टैकल किस तरीके से किया जा सकता है, तो उसमें हमें सबसे पहले देखने को मिलता है भाई साहब डिजिटल लिटरेसी। लिटरेसी जो है लोगों को वो दी जानी चाहिए। लिटरेसी अगर हम देते हैं तो अपने आप यहाँ पर जो चीज़ें हैं वो बेहतर होती जाती है, चीज़ों को यहाँ पर फ़ायदा मिलता है, है ना। लिटरेसी मिलेगी तो लोगों को समझ में आएगा। जैसे आरबीआई हमेशा बताता रहता है कि अपना पिन किसी के साथ भी शेयर मत कीजिए, कोई भी बैंक आपसे ओटीपी नहीं मांगता है, शेयर मत कीजिए, फिर भी इतने सारे फ्रॉड हो रहे हैं। सोचिए आप, मतलब मैं इनफैक्ट आपको बताता हूँ, मेरा एक बहुत अच्छा दोस्त, ठीक है, और हम ये बोलते हैं कि जो इलिटरेट लोग होते हैं, जो पढ़े लिखे नहीं होते हैं, वो इसमें, इसके चंगुल में ज़्यादा फंसते हैं। लेकिन मेरा दोस्त जो अच्छा खासा पढ़ा लिखा है और ये सभी चीज़ों के बारे में उसको पता है, जो फ्रॉड्स होते हैं उसके बारे में पता है, स्टिल, स्टिल जो क्रेडिट कार्ड का ओटीपी है वो शेयर कर दिया गया था। तो आप सोचिए कितनी बुरी हालत हमें देखने को मिल रही है। डिजिटल लिटरेसी ये यहाँ पर काफ़ी इंपॉर्टेंट है। पॉलिसीज़ जो होती है वो यहाँ पर सही ढंग से गवर्नमेंट ने यहाँ पर बनानी चाहिए, गवर्नमेंट ने बाहर रखनी चाहिए। इंडिपेंडेंट एजेंसीज जो है वो यहाँ पर बनानी चाहिए, जिससे कि यहाँ पर फेक न्यूज़ स्प्रेड कहाँ से हो रही है उसका सोर्स हम निकाल सके। उसके लिए हम इनोवेटिव अप्रोचेज जो है वो ला सकते हैं कि अलग-अलग सॉफ्टवेयर लेकर आ गए, अलग ऐसा है कि सोर्स, ये जो इन्फॉर्मेशन है इसका सोर्स कहाँ पर है, लास्ट एंड निकली कहाँ से ये न्यूज़, ये हम पता लगा सके। उसके लिए हम फाइन जो है वो लगा सकते हैं कि जहाँ से भी निकली हो उसको अगर हम बहुत बड़ी फाइन दे दें तो वो भी स्प्रेड करने से रुक जाएगा। रोल जो है एनजीओज़ का ये भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि एनजीओज़ जो है यहाँ पर काफ़ी अच्छे तरीके से यहाँ पर काम कर सकते हैं, जिससे कि काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा मिल सकता है। तो ये यहाँ पर हमें इसके सोल्यूशंस देखने को मिलते हैं। तो यहाँ पर हमारा वीडियो जो है वो ख़त्म होता है। मैं उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया है तो शेयर ज़रूर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए चैनल को। मिलते हैं हम अगले वीडियो में। जय हिंद।